कि ये जो CAA है, ये जो NRC है, ये जो NPR है, ये हमारे जो संविधान है, हमारे संविधान की जो मूलभूत स्पिरिट है उसके खिलाफ है और उसके खिलाफ इस देश के अंदर हर जगह पे हम आंदोलन कर रहे हैं। बस कल के ही दिन हम थे बोनाई, रॉक्सी बोल के एक जगह है, वहाँ का जो ट्राइबल लोग हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो मजदूर है, जो खलियानों में काम करते हैं, वो सब लोग इकट्ठे हुए थे। वो इकट्ठे होके ये जो NRC, NPR और जो CAA उसके खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया, उन लोगों ने अपना मीटिंग किया। आज मैं जाने वाली थी भद्रक में, वहाँ पे जो लोग बैठे हुए हैं, जो NRC, CAA और NPR के खिलाफ बैठे हुए हैं, वो लोग हमें न्योता दिए थे कि हम उनके साथ जाए और हमारी जो एक्सपीरियंस है, हमारी जो अनुभव है इस पूरा आंदोलन का, वो उनके साथ बांटे। पर आज सुबह हमको पता चला, वहाँ का जो पुलिस स्टेशन है, वो पुलिस स्टेशन से खबर आया कि सिक्योरिटी के कारण वो लोग मना कर रहे हैं। और कल से हम देख रहे हैं जो हमारा प्रोग्राम था, उस प्रोग्राम के पोस्टर के नीचे जो RSS के लोग हैं, जो BJP के लोग हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये वक्त है कि हम JNU के जो लोग हैं, जो वामपंथी लोग हैं, इनको सबक सिखाएं। वहाँ पे बहुत बुरी शब्दों में जो वहाँ के नाम थे, जो लोग वहाँ पे बात करने वाले थे, जो वामपंथी लोग थे, उनके खिलाफ बात बोला गया, बहुत गंदे शब्द इस्तेमाल कर गए और एक सिचुएशन ऐसा पैदा कर दिया गया जहाँ पे अगर हम शायद वहाँ पे मीटिंग करने जाते तो वहाँ पे भद्रक पे तो सिचुएशन एस्केलेट होता। हम जब आज यहाँ पे bhubaneswar में खड़े हुए हैं, कल अमित शाह जी का प्रोग्राम है, हम उस प्रोग्राम को विरोध नहीं कर रहे हैं, हम नहीं कर रहे हैं कि ये प्रोग्राम हम नहीं करने देंगे, क्योंकि हम विश्वास करते हैं भारत एक गणतांत्रिक देश है, यहाँ पे लोगों की बात करने की आज़ादी है, चाहे आप सरकार के पक्ष में कहें या सरकार के विपक्ष में, हर किसी इंसान का अपना बात रखने का वो जो अधिकार है वो अधिकार है। लेकिन ये जो सरकार है, ये सरकार जब भी उनके खिलाफ कोई बात करता है तब उसका बात बंद करने का, उस आवाज़ को कुचलने का हर तरीके का साजिश करता है, जिसका एग्जाम्पल अभी आप देख पा रहे हैं। भद्रक में हम NRC के खिलाफ बोलने वाले थे, हमको बोलने नहीं दिया गया। वहाँ के जो RSS के लोग हैं वो प्रोवोकेशन बनाने की कोशिश की, दंगा जैसा परिस्थिति तैयार करने की कोशिश की। और वहीं पे जब अमित शाह जी का रैली होता है, जब इस देश के अंदर लोग CAA NRC के पक्ष में बात करते हैं, तब वहाँ पे कुछ रोक टोक नहीं जाता। तो हमें लगता है ये थोड़ा सा लोगों को समझने की भी ज़रूरत है कि हम जब डेमोक्रेसी कहते हैं, हम जब गणतंत्र कहते हैं, तो हम क्या कहते हैं। अगर कोई इसलिए क्योंकि वो सरकार के खिलाफ बात कर रहा है, उसका बात करने का अधिकार नहीं होगा, उसको आप जेल में डाल देंगे, उसके खिलाफ आज झूठा मामला दायर कर देंगे, क्या वो डेमोक्रेसी है? या फिर हम किसी ऐसे डेमोक्रेसी के बारे में बात करेंगे जहाँ पे चाहे आप कोई भी राजनीतिक दल का हो, कोई भी आदर्श पे आप विश्वास रखते हो, लेकिन आपका अपना बात बोलने का अधिकार हो, अपना बात बोलने का वो स्पेस, वो परिसर हो। हम यहाँ पे जब आए हैं, हम अमित शाह जी का जो रैली है उसका विरोध नहीं कर रहे हैं, लेकिन जिस बात पे वो काम कर रहे हैं, जो आइडियोलॉजी वो लेके जा रहे हैं, उसके खिलाफ हम आज थे, कल भी रहेंगे और इस देश के अंदर हर जगह पे उसका विरोध हम करेंगे। लेकिन इसलिए क्योंकि हम गणतंत्र पे विश्वास करते हैं, उनका जो रैली है उसका विरोध हम नहीं करेंगे। ज़रूर ये बंद करने वाली तो कोई बात ही नहीं है। हम आज भी जब हमने ये डिसीजन लिया कि हम भद्रक नहीं जाएंगे, इसलिए क्योंकि हमने देखा है दिल्ली के अंदर क्या हालत हुआ है, वहाँ पे कैसे लोगों को मारा गया है, पीटा गया है, मस्जिदें जली है, लोगों को मारा गया है, लोगों की घर जली है, दुकान जली है, 20 से ज़्यादा लोग अभी तक मारे गए और उसमें दोनों संप्रदाय के लोग हैं।
न्यूज़ में आ रहे हैं 30 लोग हो गए।
अभी वो क्योंकि हर 10 मिनट के अंदर हमको नया नया नाम मिल रहा है, जैसे 2 दिन पहले वो 2 था, 7 था, आज मतलब कल रात तक 20 था, अभी वो 30 हो गया है। और वो जो 30 लोग हैं उसमें हर संप्रदाय के लोग हैं, उसमें हिंदू भी है, उसमें मुसलमान भी है। और जब हम यहाँ पे बैठ के मतलब वो सब तस्वीर देखते हैं, इतना बुरा लगता है जब एक माँ जिसका बेटा खोया है, जब वो रो रहा है और कह रहा है कि मेरा जो बेटा था वो बेटा मेरा घर का कमाने वाला था, जब मेरा बेटा नहीं रहेगा तो मेरा घर कैसे चलेगा। और वो जो माँ है वो माँ कभी हिंदू है, वो माँ जो है वो कभी माँ मुसलमान है। तो जब हमारे देश के अंदर लोग मारे जाते हैं, चाहे वो हिंदू हो वो चाहे वो मुसलमान हो, उनकी माओ का जो गम है, उन माओ का जो दर्द है, उन माओ का जो आंसू है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है। और हम ये पूरा जो घटना हुआ है दिल्ली के अंदर पिछले 3 दिन में जो पूरा घटना हुआ है उसका जिम्मेदार हम इस सरकार को मानते हैं। केंद्र में जो सरकार बैठे हुए हैं, जिसके पास में दिल्ली का जो पूरा लॉ एंड ऑर्डर संभालने का जो जिम्मेदारी है वो केंद्र सरकार का है, पुलिस उनका है। और पिछले 3 दिन में हमने देखा पुलिस ने कुछ नहीं किया, उन लोगों ने दुकानें जलने दी, मस्जिद जलने दिया, लोगों को मारने पीटने दिया। ऐसे ऐसे वीडियोज़ आए हैं जहाँ पे पुलिस खुद जाके सीसीटीवी तोड़ रहा है, ऐसे ऐसे वीडियोज़ आ रहे हैं जहाँ पे पुलिस के सामने खुद दंगाई जो है वो लोग पत्थर कलेक्ट कर रहे हैं। तो ये जो 30 लोग जो मारे गए, इसका जिम्मेदार कौन है? हम मानते हैं
ये दंगा के पीछे, ये जो हिंसाकांड के पीछे कौन है?
इस हिंसाकांड के पीछे जो आरएसएस बीजेपी के लोग हैं, जो पिछले 3 दिनों से उस्काए हैं, प्रोवोकेशन किए हैं। कपिल मिश्रा जो बीजेपी का बहुत बड़ी नेता है, उनका वीडियो हर जगह पे सरफेस हुआ है जहाँ पे वो खुलेआम चेतावनी दे रहे हैं।
वो बोल रहे हैं कि लेफ्टिस्ट है।
लेफ्टिस्ट कहाँ है? दिल्ली के अंदर लेफ्ट ने एक भी सीट नहीं मिला। अगर आप देखेंगे परसेंटेज के वोट में हम 0% के आसपास है। अब 0% के आसपास रहने वाले लोगों के पास इतना फोर्स आ गया कि वो दंगा बना देते हैं। और जिस राजनीतिक दल के पास केंद्र की सरकार है, दिल्ली के अंदर एमएलए है, दिल्ली की पुलिस उनके साथ है, वो कुछ नहीं कर पा रहे। अगर आप देखेंगे जो अभी एक वीडियो आया था, एक बीजेपी के एमएलए है, कुछ वर्मा उनका नाम है, वो लाइव कर रहे हैं और उनके साथ जो लोग हैं वो ये स्लोगन दे रहे हैं कि देश के गद्दारों को गोली मारो सालों को। ये जब पूरा देश के अंदर दिल्ली जब जल रहा है तब दिल्ली का एमएलए, बीजेपी का एमएलए रैली निकलता है जिसका स्लोगन होता है गोली मारो सालों को। हमने पहले भी देखा है जब विधानसभा चुनाव हो रहा था, अनुराग ठाकुर वो अपने चुनावी जो भाषण है उसमें कहते हैं देश के गद्दारों को गोली मारो साले को। प्रवेश वर्मा जो लैंग्वेज उन्होंने यूज़ किया है, अमित शाह जी वो बोल रहे हैं कि आप ऐसे कमल पे बटन दबाइएगा कि शाहीन बाग में जाके करंट लगे। क्या ये भाषा हो सकता है? इस देश को चलाने का, इस देश को ठीक रखने का जिम्मेदारी जिनके ऊपर है, चाहे वो स्वराष्ट्र मंत्री हो, चाहे वो बीजेपी के एमएलए एमपी हो, ये उनकी जिम्मेदारी है। और वो ये सब बात कहते हैं कि हम गोली मार देंगे, वो ये बात कहते हैं कि हम करंट लगवाएंगे। हम मानता है दिल्ली के अंदर जो जो कुछ हो रहा है उसका अगर जिम्मेदार कोई है तो वो स्वराष्ट्र मंत्री है, वो अमित शाह जी है, वो बीजेपी है, वो आरएसएस के जो लोग पिछले 3 दिन से जो पूरा रायट चलाया है वो लोग हैं। हम कह रहे हैं हम इसका निष्पक्ष जांच कीजिए। जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने भी कहा है कि आप लोगों ने इतने लोगों का भड़काऊ भाषण हुआ है, उस पर क्यों अभी भी पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं किया है? क्यों जो लोगों का तस्वीर दिखा जा रहा है, जो स्टोन पेल्ट कर रहा है, गोलियां चला रही है, क्यों अभी तक उनको गिरफ्तारी नहीं हुई है? एक मतलब लाइन है जो लालू प्रसाद यादव ने कहा था कि अगर सरकार नहीं चाहता है तो दंगा नहीं होता है। जब 2002 साल में जब रायट हुआ था गुजरात का, जब उसमें वर्डिक्ट आया, तब उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर सरकार नहीं चाहता तो कोई भी जगह पे 24 घंटे से ज़्यादा दंगा नहीं चल सकता। दिल्ली के अंदर पिछले 3 दिन से दिल्ली जल रहा है, 30 हमारे देश के नागरिक शहीद हुए हैं, उनको मारा गया है, बहुत करोड़ों अरबों रुपए का मतलब क्षति हुआ है, नुकसान हुआ है। और ये सब कुछ इसलिए हुआ है क्योंकि हमारा जो सरकार है, जो दिल्ली पुलिस है, वो ये दंगा रोकने की कोशिश नहीं की है। हम ये मानते हैं, हमारी भारत की छात्र फेडरेशन से ये हमारी अपील है, पहले तो हम पीस का अपील कर रहे हैं सब लोगों से, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, किसी भी जात धर्म मजहब का हो, ये देश को अगर बचाना है तो हम लड़ाई नहीं कर सकते, हम दंगा नहीं कर सकते। पहला हमारा जो अपील है वो अमन का है, वो शांति का है। लेकिन उसके साथ साथ हमारा अपील ये भी है कि जिनके पास ये जिम्मेदारी है हमारी सुरक्षा का, हमारी देखभाल का, इस देश का लॉ एंड ऑर्डर का, वो जो लोग हैं उनको थोड़ा सा और भी जिम्मेदार होना पड़ेगा। उनको इस देश के अंदर जो दंगा हो रहा है, जो लोग मारे जा रहे हैं, उसका जिम्मेदारी उनको लेना पड़ेगा। जैसे देखिए, CAA को अगर हम सिर्फ देखें, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट होने के पहले वो सिटीजनशिप एक्ट था, जिस पे हम कहते थे कि अगर आप हमारी देश की जो आसपास के राष्ट्र है, चाहे वो अफगानिस्तान हो, बांग्लादेश हो, पाकिस्तान हो, अगर आप वहाँ से हमारे देश में आते हैं और अगर 10 साल से कुछ ज़्यादा उस वक्त तक आप हमारे देश में रहते हैं शरणार्थी बन के, तो आप हमारे देश के नागरिक बन सकते हैं। जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट हुआ है, जो अमेंडमेंट लाया गया है, उसमें हम कह रहे हैं वो जो साल है, वो जो 10 साल से ज़्यादा कुछ साल था, उसको घटा के हम 5 साल कर रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, ये बहुत welcome step है। लेकिन उसके साथ उन्होंने और भी एक लाइन जोड़ा। उन्होंने बोला पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के जो रिलीजियस माइनॉरिटी है, ये सिर्फ उन पे लागू होगा। अब इसमें दो सवाल है। पहला, जब हम बचपन में ज्योग्राफी पढ़ते थे या पॉलिटिकल साइंस पढ़ते थे, हमको जब बोला जाता था कि इंडिया का नेबरिंग कंट्री कौन कौन सा है, उसमें हम म्यांमार का नाम भी पढ़ते थे, नेपाल का नाम भी पढ़ते थे, भूटान का नाम भी पढ़ते थे, श्रीलंका का नाम भी पढ़ते थे। तो अचानक से ऐसा क्या हो गया कि बाकी इन सारे राष्ट्रों को छोड़ के हमें बस इस 3 राष्ट्रों के बारे में बात करना पड़ा? आपको पता होगा श्रीलंका के अंदर जो तमिल हिंदू है उन पर किस तरह की जुल्म होती है। श्रीलंका जो है वहाँ का जो राष्ट्र का धर्म है वो बुद्धिस्ट है, उसमें बुद्धिस्ट संप्रदाय के लोग ज़्यादा है और ये एक हिस्टोरिकल बात है, सबको पता है कि वहाँ के जो हिंदू तमिल है वो कितना ज़्यादा सताए गए हैं, कितना ज़्यादा मारे गए हैं, कितने ज़्यादा परेशानी में रहते हैं। क्यों आपने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में वो श्रीलंका के हिंदुओं के बारे में नहीं बोला? आपको मालूम होगा बांग्लादेश के अंदर अगर आप मुसलमान भी है, लेकिन अगर आपने कुछ ऐसा बात बोल दिया, अगर आपने कुछ रैशनलिस्ट बात बोल दिया या फिर आपने ऐसा कुछ बोल दिया जो उन लोगों का जो जो रूढ़वादी जो इस्लामिस्ट है उनके खिलाफ जाता है, उनको मार दिया जाता है। अभी आज के दिन बांग्लादेश में 4 साल 5 साल पहले अभिजीत रॉय का हत्या किया गया था। ऐसे बहुत सारे मुसलमान ब्लॉगर हैं जो वो सब बात करने के लिए, अभिजीत राय के पक्ष में खड़े होने के लिए बांग्लादेश के अंदर उनको मार दिया गया। तो जो लोग धर्मीय कारण से, धर्मीय उत्पीड़न से, सिर्फ मुसलमान होने के कारण भी पाकिस्तान के अंदर, बांग्लादेश के अंदर मर जा रहे हैं, क्यों आप उनके बारे में बात नहीं करेंगे? हम कह रहे हैं कि अगर आपको सिटीजनशिप देने का इतना ही मन था, इतना ही आपका अच्छा मन था, आपको ये बोलना क्यों ज़रूरी था कि बस माइनॉरिटी को? अब तो बोल ही सकते थे कि सारे देशों के अंदर जो लोग भी परेशानी है, जिनके ऊपर भी जुल्म हो रहा है, वो आए, हमारे देश में आए, क्योंकि हम भारतवर्ष एक ऐसा देश है जिसने कभी भी कोई भी वो बाहर से आए उसमें कभी जात धर्म मजहब नहीं देखा। जो स्वामी विवेकानंद जी जब शिकागो में गए थे तब ये कहे थे, मैं इस बात से बहुत गर्व अनुभव करता हूँ कि मैं भारत का रहने वाला हूँ जिसने इस विश्व के हर किसी इंसान को अपने अंदर स्वर्ण दिया है। और आज बीजेपी आरएसएस का जो सरकार है, उन्होंने जब ये लॉ लेके आए हैं, ये क्लॉज जो लेके आए हैं, ये वो इस देश के अंदर जो हिंदू मुसलमान हैं उन पे बंटवारा करने का कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि हम सीएए को सिर्फ अलग सीएए नहीं देखते, हम एनआरसी के साथ जुड़ के देखते हैं। अगर एनआरसी होगा, हम सब लोगों को डिटेंशन कैंप में जाना पड़ेगा। वहाँ पे अगर आप गैर मुसलमान हैं तो फिर आप सिटीज़न बनने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप मुसलमान हैं तो आप सिटीजनशिप पाने के लिए भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। हमें ऐसा लगता है हमारे देश के अंदर बहुत सारी समस्या है, बेरोज़गारी का समस्या है, गरीबी का समस्या है, शिक्षा का समस्या है, स्वास्थ्य का समस्या है। नरेंद्र मोदी जी को हमारे देश के जो लोग हैं पहले उनके बारे में सोचना चाहिए, ना कि एनआरसी सीए बाहर से किसको लाना है इसके बारे में सोचना चाहिए। हमारा जो देश है, हमने कभी भी जात के नाम पे, धर्म के नाम पे बंटवारा नहीं किया है। हमारा जो देश है वो संविधान के अनुसार चलता है। हमारा आर्टिकल 14, हमारा आर्टिकल 15 ये कहता है कि आपकी जात धर्म के अनुसार आप पे कोई भेदभाव नहीं हो सकता। और जब आप कहते हैं कि अगर आप गैर मुसलमान हैं तब आप भारत का रह सकते हैं, और अगर आप मुसलमान हैं तो आप भारत में नहीं रह सकते, ये हमारी जो संविधान का उसूल है उस संविधान के खिलाफ जाते हैं। इसलिए हम एनआरसी सीए एनपीआर के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं। हमारी मानना ये है कि इस देश की जो नौजवान है उनको नौकरी चाहिए, हमारे देश के जो युवा है उनको शिक्षा चाहिए। नरेंद्र मोदी जी हमारे देश के प्रधानमंत्री है, वो हमारे बारे में सोचे, इस देश के नौजवानों के बारे में सोचे, उसके बाद देखा जाएगा बाहर से कौन आएंगे, कैसे उनको रखना है। जैसे एक तो मैं इतना सब कुछ, इतना खून बहने के बाद भी मैं ये विश्वास करता हूँ कि हमारे देश के जो आम लोग हैं वो अमन पसंद लोग हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि दिल्ली के अंदर हमको बस खबर आ रही थी कि एक जगह पे जब मंदिर लूटने की कोशिश किया गया तो उस जगह के जो मुस्लिम लोग हैं वो ह्यूमन चेन बना के, मानव बंधन बना के उसके सामने खड़े हो गए कि हमारे रहते यहाँ पे हमारे भाइयों पे हम कुछ आँच नहीं आने देंगे। ऐसे न्यूज़ आ रहा है कि जो मुस्लिम लोग थे जो भाग रहे थे, मतलब डर के मारे, एक हिंदू फैमिली था, वो हिंदू फैमिली ने अपने घर पे उनको सुरक्षा दिया था, पर ऐसा हुआ जो राइट करने वाले थे, जो दंगा करने वाले थे, वो घर को जला दिया, बाकी लोग तो बच गया, पर जो हिंदू लड़का उनको बचा रहे थे। सर एक तो हम व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में जी रहे हैं, कोई भी इतना ज़्यादा फेक न्यूज़ है उसमें मतलब वो तो कुछ कर ही नहीं सकते, लेकिन उसका भी जिम्मेदारी किसका है? सरकार का है, पुलिस का है। हम तो कह रहे हैं कि इतना सब कुछ के बाद भी दिल्ली के अंदर जो आम लोग हैं वो हिंसा नहीं चाहते, क्योंकि जब भी दंगा होता है जो गरीब लोग होता है उनका नुकसान होता है, वो लोग इकट्ठे हो रहे हैं। अब जो काम है वो पुलिस का है, आप देखिए कौन कौन लोग हैं जो हिंसा फैला रहे हैं, उनको गिरफ्तार कीजिए। आपका जो पुलिस है जहाँ जहाँ पे भी रायट हो रहा है वहाँ पे पुलिस भेजिए, वहाँ का जो सिचुएशन है उसको कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए और दिल्ली के जो पीस है वो पीस को अब वापस लेके आइए, जो अमन है उस अमन को अब वापस लेके आइए। देखिए हमें तो लगता है हम आधा जंग जीत चुके हैं, क्योंकि अभी 2 महीने पहले जहाँ जहाँ पे अमित शाह जी जाते थे वो ये बहुत दावे के साथ कहते थे कि हम एनआरसी करेंगे और सीएए भी करेंगे। वो समझाते थे ना, क्रोनोलॉजी समझिए, पहले एनआरसी होगा फिर सीएए होगा। लेकिन ये हमारे आंदोलन का ही बावजूद है, मतलब पूरा देश के अंदर शाहीन बाग हुआ, पूरे देश के अंदर लोग सड़क पे उतर के आए, फिर जब कोर्ट में केस हुआ तब सरकार को ये बोलने में मजबूर कर दिया गया कि हम तो एनआरसी करने ही नहीं वाले हैं। तो हमें लगता है हमारी जो आधा जंग था वो आधा जंग हम जीत चुके हैं। अभी बाकी जंग जो है उसको भी हम ज़रूर जीतेंगे, क्योंकि ये जो लड़ाई है, ये जो आंदोलन है, ये हमारी संविधान के लिए है, ये हमारी देश को बचाने के लिए है। एक बार बंटवारा हुआ है, हिंदू मुसलमान का खून बहा है, दोबारा हमें बंटवारा नहीं चाहिए, दोबारा हमें खून नहीं बहने देना है। अब देखिए जो सबसे बड़ा आंदोलन हुआ पिछले दिनों में वो शाहीन बाग का आंदोलन था। शाहीन बाग में जो लोग थे वो लोग पहले दिन से ये बोल रहे हैं हम किसी राजनीतिक दल में नहीं है, वहाँ पे ना कांग्रेस के लोग हैं ना आपके लोग हैं, कोई वहाँ पे नहीं है। पूरी देश के अंदर जहाँ पे मुसलमान महिलाएं सड़क पे उतर के आई, मोस्ट ऑफ the places वो एकदम स्पॉन्टेनियस था, कोई राजनीतिक दल आके उनको बिठाया नहीं है। कोई भी राजनीतिक दल उस तरीके से सक्सेसफुल नहीं हुआ है जितना इस देश की आम लोग सक्सेसफुल हुआ है। तो ये जो बात है कि ये मतलब दूसरे पॉलिटिकल पार्टी का है, इस पर हम ज़्यादा विश्वास नहीं रखते। हम मानते हैं ये हमारे देश के लिए ही हम लड़ रहे हैं, क्योंकि हमारी देश तो कोई मैप नहीं है, हमारा देश मतलब उसमें रहने वाले लोग, अगर हमारे देश में रहने वाले लोग दंगा करेंगे, दंगे में मर जाएंगे तो देश नहीं बचेगा। हम जो लड़ाई कर रहे हैं वो इसलिए लड़ाई कर रहे हैं ताकि हिंदू मुसलमान का बंटवारा ना हो, दंगा ना हो, लड़ाई ना हो, हमारे देश में हम सब लोग मिलजुल के अच्छे से रह पाए। नहीं, जैसे वो तो हमारी कंटिन्यूअस प्रोसेस है, हम चल रहे हैं, लेकिन अगर मेरी बात कहीं ना कहीं अमित शाह जी के पास पहुंच रहा है तो ये उनसे मेरी दरखास्त रहेगी कि बहुत ज़्यादा खून बह चुका है दिल्ली के अंदर, 30 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं, बहुत सारे लोग इंजर्ड है, बहुत सारी दुकानें जली है। हम जो इस देश के लोग हैं, आप इस देश का स्वराष्ट्र मंत्री है, पूरा इस देश को देखभाल करने का जिम्मेदारी आपके पास है, आप इसे बंद कीजिए। आप सरकार में हैं, आपके पास पुलिस है, चाहे वो कोई भी हो, आपके पास इतना पावर तो है कि आप दंगा रोक सकते हैं। अगर आप सच में इस देश से मोहब्बत करते हैं, अगर आप जो देशभक्ति का बात आप हर जगह पे जाके बोलते हैं, जिस CAA NRC को लेके आप बोलने वाले हैं, बोलने वाले ये देश की भलाई के लिए है, देश की भलाई तभी होगा जब इस देश के जो लोग हैं वो आपस में नहीं लड़ेंगे, और ये सुनिश्चित करने का जिम्मेदारी आपके पास है। ये हमारी अपील है, दरखास्त है आपसे, दिल्ली के अंदर जो मास मर्डर चल रहा है, जो दंगा चल रहा है, उनको रोकिए और दिल्ली के अंदर अमन को वापस लेके आइए। शुक्रिया।
कैमरामैन स्मृति सामंत सह निरंजन रेड्डी, OTV।